एडवोकेट भूदेव महानंदिया का अभिवादन स्वीकार कीजिए। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. साथियों, भारतवर्ष में शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब लोगों का हैसियत क्या है? जब मैं ट्विटर हैंडल में मीना कतवाल जी का एक पोस्ट पढ़ रहा था, उस पोस्ट में मीना कतवाल जी ये लिखती है, जोमोटा डिलीवरी बॉय, जोमाटो का एक डिलीवरी बॉय उत्तर प्रदेश, ये लखनऊ का बात है, वो अपना पेट पालने के लिए जोमोटा में काम करता है एक डिलीवरी बॉय के नाते। यानी जब फूड ऑर्डर होता है तो वो घर तक फूड पहुंचा देता है। ये काम इसीलिए वो करता है कि वो अपना पेट पाल सके। जब वो, वो फूड लेके जाता है, उनके जाति के बारे में पता चल जाता है, तो वो डिलीवरी बॉय से वो फूड फेंका जाता है और उनका मुंह में थूका जाता है। इतने में इन लोगों का मन शांत नहीं होता तो उन्हें मारा जाता है, पीटा जाता है, गालियां दिया जाता है। मतलब क्या इस भारतवर्ष में शेड्यूल कास्ट होना गुनाह है? क्या ये भारतवर्ष में शेड्यूल कास्ट लोगों को, शेड्यूल ट्राइब लोगों को जीने नहीं देंगे मनुवादी सोच लोग? कब तक हम ये जाति जुल्म सहते रहेंगे? भारतवर्ष में हमारा योगदान क्या नहीं है? भारत को संवारने के लिए भारत के schedule caste, schedule tribe, OBC, minority का कोई योगदान नहीं है? हम यहां जी नहीं पा रहे हैं। इसीलिए डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर उनका वॉल्यूम 17 पार्ट 1 में ये लिखते हैं और गांधी जी का साक्षात्कार में एक बात बताते हैं, Gandhi ji, I have no homeland, ये भारत हमारा भूमि है, फिर भी आज भारतवर्ष में हम लोगों को आजादी से जीने नहीं दिया जा रहा है। हम जोमोटो जैसे फूड बेचने वाले कंपनी में भी काम कर नहीं पाएंगे, क्योंकि जब हम फूड को टच करते हैं तो खुद को सवर्ण कहने वाले लोग, ब्राह्मणवाद चिंता धारा में जीने वाले लोग वो फूड फेंक देते हैं। इतने में इनको शांत नहीं मिलता, हमारा मुंह में थूकते हैं और हमें मारते हैं।
मतलब क्या ये भारतवर्ष में शेड्यूल कास्ट का कोई हैसियत नहीं है? क्या ये भारतवर्ष में शेड्यूल ट्राइब का कोई हैसियत नहीं है? क्या इस भारतवर्ष में ओबीसी का कोई हैसियत नहीं है? कब तक हम ये जाति जुल्म सहते रहेंगे? आज भी भारतवर्ष में हम अपना जीविका चलाने के लिए, यानी रोजी रोटी चलाने के लिए कोई भी काम चूज कर नहीं पाएंगे। आज भी हमें मजबूर किया जाएगा मरे हुए पशु का मांस खाने के लिए। आज भी हमें मजबूर किया जा रहा है टट्टी साफ करने के लिए। आज भी हमें मजबूर किया जा रहा है झाड़ू लगाने के लिए। आज भी हमें मजबूर किया जा रहा है गांव का बाहर रहने के लिए। मुझे हैरान लगता है साथियों, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है, Democracy नेशन है, डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का कानून चलता है, भारत का संविधान है, फिर भी हम सुरक्षित नहीं है। क्यों भाई, क्यों हम सुरक्षित नहीं है? कब तक ये जाति जुल्म हम सहते रहेंगे? हम अच्छा जिंदगी गुजारने के लिए पकोड़ा तोल के भी जी नहीं पाएंगे, क्योंकि हमारा बना हुआ पकोड़ा ये लोग नहीं खाएंगे। अच्छा जिंदगी जीने के लिए अपना दुकान भी हम दे नहीं पाएंगे, क्योंकि हमारा छुआ हुआ सामान लोग नहीं खरीदेंगे। अच्छा जिंदगी जीने के लिए हम कोई भी होटल बना नहीं सकते, क्योंकि हमारा होटल में ये लोग खाना नहीं खाएंगे। ये क्या मानसिकता है भाई, कैसे मानसिकता है? जब तक ये ब्राह्मण बात, ये ब्राह्मण धर्म भारतवर्ष में कंटिन्यूटी करता रहेगा, तब तक हम लोगों को ऐसा ही जुलूम का जिंदगी जीना पड़ेगा। हर दिन, हर वक्त, हर मिनट हमें एट्रोसिटी किया जाता है, हमें शेड्यूल कास्ट कह के जलील किया जाता है, हमें शेड्यूल ट्राइब कह के जलील किया जाता है। हम मनपसंद खाना नहीं खा पा रहे, हम मनपसंद कपड़ा नहीं पहन पा रहे, हम मनपसंद शादी कर नहीं पाते, हमारा मनपसंद मकान बनाकर भी हम रह नहीं पा रहे हैं। सवर्णों का बीच में हम मकान बना के रहेंगे तो वहां से हमें भगा देते हैं। जब हम मर जाते हैं तो हमारा डेड बॉडी को भी हम यहां दफना नहीं पाते हैं। हमारा हैसियत क्या है?
तनिक बाबा साहेब अंबेडकर, दादा साहेब कांशीराम, बहन मायावती जी को देखना चाहिए। बाबा साहेब अंबेडकर संघर्ष करते करते यहाँ तक ला के छोड़े। दादा साहेब कांशीराम अधूरा सपना को भारतवर्ष में हमारा ताकत के लिए हाथी को खड़ा कर दिए। आज ढलती उम्र में बहन मायावती जी हमारा स्वाभिमान का लड़ाई लड़ रहे हैं। साथियों, आज भी हमें स्वाभिमान का साथ जीने नहीं दिया जा रहा है। यहाँ से मिजाज कैसे पाएँगे? यहाँ से आजादी कैसे होंगे? सेल्फ हेल्प करना है, सेल्फ रेस्पेक्ट प्राप्त करना है। वॉल्यूम सत्रह पार्ट वन में बाबा साहेब अंबेडकर ये लिखे हैं, खुद को हेल्प करना है यानी राजनीतिक ताकत खुद का बनाना है, सेल्फ रेस्पेक्ट प्राप्त करना है यानी खुद का यूनिवर्सिटी बनाना है, खुद का इंडस्ट्री बनाना है, खुद का बैंक एस्टेब्लिश करना है और खुद का एडमिनिस्ट्रेशन बनाना है, खुद का पीएम बनाना है, सीएम बनाना है, यानी हाथी को मजबूत करना है। तब जाके भारतवर्ष में शायद हम सुकून से रह पाएँगे, नहीं तो आप कुछ नहीं कर पा रहे। जोमेटो में जाके आप खाना डिलीवरी बॉय बन नहीं पाते। आप होटल बना के सोने की थाली में भी हम जब खाना परोसेंगे तो ये लोग जातिवाद मानसिकता फैलाएँगे। ये जातिवाद मानसिकता देश का विकास का सबसे बड़ा रोड़ा है। ये देश को बर्बाद कर रहा है, देश को विकास के सड़क पर ये रोड़ा है। मनुवादी सरकार कभी भी जाति जात पात निपात नहीं करेगा, जात पात विनाश नहीं करेगा। जात पात को विनाश करना है तो खुद को हुक्मरान बनना है, यानी हाथी को भारतवर्ष में मजबूती का साथ खड़ा करवाना है, नहीं तो आने वाला कल हम ऐसे ही जलील का जिंदगी जीते रहेंगे। साथियों, क्या करके जिएँगे हम लोग? हमारा ये फंडामेंटल राइट है अपना रोजी रोटी कमाने के लिए जो भी प्रोफेशन हम चूज करने के अधिकार देता है संविधान। लेकिन मनुवादी सोच रखने वाले लोग जब हम जोमेटो में डिलीवरी बॉय का काम भी कर लेते हैं तो हमें पकड़कर मुँह में थूका जाता है, हमारा हाथ से छुआ हुआ खाना को फेंका जाता है। यानी जिस कंपनी में भी हम जॉब करेंगे ना, ये जातिवादी मानसिकता लोग वहाँ से हमें भगा देंगे। कब तक ये जुलुम जी, जीते रहेंगे? कब तक ये जुलुम जाति सहते रहेंगे?
क्या हम ये देश का सिटीजन नहीं है? क्या शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब लोग देश को सेवा नहीं दे रहे हैं? क्या शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब लोग देश को टैक्स नहीं दे रहे हैं? क्या शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब लोग देश को बनाने के लिए काम नहीं कर रहे हैं? ये प्रश्न का जवाब मेरा दर्शकों से मैं मांगता हूं। साथियों, इस जुलुम जाति से मिजाज जल्दी ही हम लोगों को प्राप्त करना है। साथियों, भारत का संविधान का हिसाब से देश को चलाने के लिए हुक्मरान चुनना है, तब जाके यहां से एट्रोसिटी मिटेगा। साथियों, आप जानते हैं मनुवादी सोच रखने वाले लोग युग युग से हमें टॉर्चर कर रहे हैं और करते रहेंगे। इसीलिए बाबा साहेब अंबेडकर उनका वॉल्यूम वन में लिखते हैं, उनका अनडिलीवरी स्पीच है एनिहिलेशन ऑफ द कास्ट, जात पात का समूल विनाश। बाबा साहेब का ये कोशिश था, लेकिन हम लोग बाबा साहेब का हाथी को आज तक पार्लियामेंट का अंदर घुसा नहीं पाए। इसीलिए आज अधूरा सपना अधूरा ही रह गया है। आइए हम सब मिलके बाबा साहेब अंबेडकर का सपना को पूरा करेंगे। जो अधूरा सपना को बहन मायावती जी चला रही है, ढलती उम्र में भी वो इतना मेहनत कर रही है, उनको साथ देंगे और भारत का पार्लियामेंट में हाथी को घुसाएंगे और जातिवाद से आजादी, मनुवाद से आजादी प्राप्त करेंगे और खुशहाली जिंदगी जिएंगे। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। आपका सब्सक्रिप्शन बहुत जरूरी है, क्योंकि बाबा साहेब अंबेडकर का मिशन को आगे बढ़ाने के लिए voice of people and voice of Bahujan दिन रात कोशिश करता है और आपका योगदान हमारा डिजायर है। We want your cooperation.